नमस्कार दोस्तो दोस्तो आज मैं मेरे चेनल जी ए से खावजी के हिंदी इस्ट्री के माध्यम से आपके लिए हिंदी सिक्षण स्टंकला के अंतरगत उपसर्क से समन्दित वीडियो लेकर आया हूँ में हिंदी संस्कृत और विदेशी ऊपसरगों के बारे में हम बात करेंगे और उन्षी शब्दी निर्मान कैसे होता है इसके बारे में हम विस्तार से जानेगी दोस्तो, वीडियो को आधी से अंत तक देखेंगे तो आपको उपसर्गों से समझे सारी जानकारी और साई जानकारी आपको मिलेगी सर वह पृत हम आप मेरे चैनल को सबस्क्राइब कर लएजे दोस्तो, जिससे आपको मेरे आने वाले वीडियोज के बारे में समय से जानकारी मिल सके तो दोस्तो शुरू करते हैं उपसर्ग दोस्तो शुरुआत में हम उपसर्ग की परिभाशा जान लेते हैं उपसर्ग की परिभाशा क्या होती है इंग्लिस में इनको prefix करते हैं ये पूरू में ही लगते हैं तो उपसर की परिभाशा होगी वे शब्दान्स जो किसी मूल शब्द के पूरुव में लगकर नए शब्द का निर्मान करते हैं अर्था आप नए अर्थ का बोध कराते हैं उसके अर्था शब्द के अर्थ में कुछ परिवर्तन कर देते हैं अथ्वा अर्थ को पूरी तरह बदल देते हैं, उपसर्क कहलाते हैं, विशे ध्यान दीजिए, उपसर्क शब्द नहीं शब्दांस होते हैं, उपसर्क को शब्द मानने की भूल नहीं करने हैं, ये शब्दांस होते हैं, अथा इनका स्वतंत रूप से कोई अस्तित्व नही देता है उसी प्रकार हार में परी लग गया तो परिहार सम लग गया तो संहार प्रय लग गया तो प्रहार इस प्रकार से अलग-अलग अर्थ वो दे देते हैं दोस्तों उपसर्ग तीन प्रकार के होते हैं संस्कृत के उपसर्ग हिंदी के उपसर्ग और विदेशी इनके संक्या 22 होती है, ये हैं अधी अती अनु अप अभी अवत आ उत उप दुर्दुस नी निर्निष प्रती वीशू सम अन, ज्यान देने की बात क्या है कि इन 22 उपसर्गों में किसी में भी बड़ाई या बड़ाऊ, ये बड़ी मात्राई नहीं, दिर्ग मात्राई नहीं है, आ और परा को छोड़कर सभी लगू-वर्ण है, देख लिजिए, सब में चोटी-चोटी मात्राईं लगी है, एक परा में आपको दिर्ग वर्ण नजर आएगा, और एक आपको आ, आ उपसर्ग में आपको दिर्ग वर्ण नजर आएगा, इनके तरिग 22 अन्य के लिए हमें संधी और समास का ज्ञान होना आवशेग है संधी अगर आपको आती है तो आप उसर्ग उपसर्ग आसानी से समझ जाते हैं और कई जगे अव्यशब चीदे जुड़ते हैं संयोग होता है संधी नहीं होती चीदा संयोग होता है तो वह अर्थ हम इसमें जान ले पारे कि कि अठüsब संधिक अठी जोड़ अधिक अति इंद्री एक जोड़ान इन संधी है समें जोड़ अल्प अब देखए इनमें आपको संधी का ज्यान है तो अलग शब अपने आां पी निकल के आ जाएगा लेकिन हैं संधी नहीं है इहां संयोग है अति ट्रमन अति सि ट्रमन का इनमें अलग करेंगे तो आएगा इसमें अति हटाते ही सिधा शब आ जाएगा अ दूसरा उप्षर्ग है अती अधी उप्षर्ग है इसका अर्थ होता है प्रधान या स्लेष्ट अधी इक्षिन अधी जोड अधियक्ष अध्यक्ष अधियदेस यहां अपको संधी मिलेगी और यहां संयोग है अधि जोड़ पती अधि जोड नियमगा यहां अधि निकालते ही ये शब्द आपको आराम छी लिसाएगा इन में मूलड़ आप पती निकालेंगे तो अधि उपसरग अपने आपी निकलगे आ जाएगा उपसरग है बड़ावू बन जाएगा अनुकरण, अनुचर और अनुशासन इन में तीनों में संयोग है करण, चर, शासन अनुखटाते ही अपने आप ये शप निकल के आ जाएगे अप इसका रहता है बुरा, विप्रीत, अपेक्षा, अप जोड एक्षा, अप जोड कीर्थी, अप जो और इस्ट, अब यहां संदी है, यहां आप देखिए, अभी भाषन, अभी मान, मान में अभी लगाया सीधा, योग में अभी लगाया, यहां संयोग है, आव उप्षर्ग है, आव उप्षर्ग हीन, बुरा, नीचा, ये अर्थ होते हैं, आव गुण, आव नती, आव लोक इनमें सीधा संयोग भूआ है गुण में अवलग गया नती में अवलग गया लोकन में अवलग अ अर्थ होता है तक से पर्याद अवेज़न इजन्म आ मरन आगमन आ रक्षन आ कर्षन आ गात यह सारा सब अलग-अलग अपने आपी हो रहा है आ निकाल दो तो मुल्चप निकलके आ जाता है उत्थ उत्थ देखे दोस्तों पाणिनिये व्याकरण और रागुप्रकाशी की व्याकरण है उसमें इसको उत्थ बताया गया है लेकिन हिंदी व्याकरण के अनुसार ये उत्थ ही ठीक है अगर परिक्ष्या में आपको उध्य कोई ओप्शन नहीं होता है विकल्प नहीं है तो आप उत्थको ही मानें इसका अर्थ है श्रेष्ट या उपर उत्पन्न, उन्नत, उल्लेक, उत्क्रिष्ट, उत्ज्वल, उत्चारंग, उत्ज्वल, उत्चारंग, इनमें ये मूल्शब में उत्जुडा हुआ है, या उत्जुडा हुआ है, इस तरीके से ये उत्ज्वल, उत्ज्वल, उत्ज्वल और उत्चारंग, इनमें ये यह आप संधी के द्वारा विच्छेद करके आप संधी विच्छेद करके आप इसमें शब निकाल सकते हैं उप अर्तोता चोटा पास सहायक तो उप इक्षा उप आधी उप अध्येक्ष उप यहां देखिए सीवी इसमें संधी है यहां संधी है लेकिन इहां क्या है उप हार यह संयोग है उप मंत्री उप नाम इनमें जुड़ गया उप उपसर्ग लग गया हार मूलशब्द है तो यह क्या बन गया यह संयोग हो गया यह चब्द यह हटाते ही आपका मूलशब्द आ जाएगा उपसर्ग अटाते ही देखिए दुर कई व्याकरनी किताबों में दुर और दुस इनको एक ही माना गया है लेकिन जो पुरानी पुस्तके हैं उसमें दुर और दुस को अलग-लग माना गया है तो मैंने इनको इसपरीत दुर आचार दुर आचार दुर उपयोग यह उपयोग के वज़े से लगा है दुर आग्रह दुर दशा दुर गटना दुरू है तो दोस्तों कई बार यह आप इसमें जब आपसे उपसर्ग पूसता है तो ओप्शन आ जाता है दुह दशा तो आपसे पूस लेत दुह दश्या आएगा लेकिन जब हम इसमें उपसर्ग पूछेंगे तो यह दुर उपसर्ग आएगा इसमें दुर दश्या इस तरीके से उपसर्ग आएगा दुस उपसर्ग को लेते हैं बुरा कठिन विप्रित यही अर्द देता है इसलिए इनको एक भी मान रखा है दुश्यासन इसके प्रभाव से यह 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 बन गया और लेकिन यह उपसर्ग इसमें दुश्य ही है दुश्कर इसके प्रभाव से यह बन गया और दुश्यास में इसके प्रभाव से यह बन गय लेकिन देखिए दोस्तों उपसर्ग दूसी रहेगा इसमें ठीक है उपसर्ग दूसी रहेगा चाहिए इस शेय में परिवर्तित हो जाए चाहिए इस शेय इसमें परिवर्तित हो जाए लेकिन उपसर्ग यही रहेगा आगे चलते हैं नि बिना विशेश नि उन निडर निव तो कई वयाकरन एक ही मानते हैं, लेकिन हमने अलग-अलग दर्शाय हैं, बिना बाहर निर, निर अपराद, निर आकार, निर अक्षर, निर जर, निर धन, निर दोश, इस तरीके से ये शब्द बनेगे, अलग-अलग निकल जाएंगे, निश से इसका भी यह यड़त है, बिन इसमें परिवर्तित होगा इस चैमें, और इसके प्रवावस इसमें, और ये बाकी ये वैसे का वैसाई बना रहा, दोस्तो, संस्क्रित का उप्चार्ग है प्रे, इसका आर्थ है आगे अधिक उपर, प्रे आरंब, प्रे हार, प्रे उज्जुवल, प्रे आयोजक, प्रे बल, प्रे यत्न, इनमें देखिए, इनमें संयोग है, प्रे यत्न, प्रे बल, और इसमें भी संयोग है, बाकी सब में संधी है, प्रे आरंब, प्रे उज्जुवल, प्रे आयोजक, प्रा, पीछे विपरीत अधिक, प्राक्रम, प्राजय, प्राविध्या, इनमें सब में स संयोग है परि चारो और पास परि एक्षा परि आप्थ परि आवरण परि पूर्ण परि मार्जन यह मने दो बार लिख दिया है ठीक है यहां आपको संधी भी मिलेगी और आपको यहां संयोग भी मिलेगा, प्रति यानी प्रते एक विपरीद प्रती एक्षा प्रती उत्तर प्रती आश्या प्रती दिन यह सयोग है, प्रती धिन प्रति द्वनी प्रति कूर। यहां संदी है, यहां संयोग है, वी विशेश या भिन, वी अवहार, वी आयाम, वी आधी, विशेश प्रकार की व्याधी, वी जय, यहां संयोग है, वी ज्यान, विशेश प्रकार का ज्यान, वी देश, यानि देश से भिन, सू अच्छा सरल सू जोड आगत सू जोड अल्प सू जोड उपती यह वाला सू और यह वाला छोटा दोनों मिलके बड़ा उबन गए इसलिए यह इसका निर्वान हुआ सूपती यहां सिधाई मिला हुआ संयोग है सुगंद सू अवसर सूगती सम उपसरग है अच्छी तरह है पूर्ण रूप से शुद संकल्प संकल्प संतोष संयोग संग्रक्षा यह दोबार लिख दिया मैंने संश है अन अनकार्थ है नहीं बुरा यह देखिए इसमें हिंदी में एक अन और है लेकिन वो पूरा है वो व्येंजन पूरा है यह इसमें आधा है तो अनन्त अन आदी अन आहूत अन उपयोगी अन इस्ट अन उपम तो यह इस तरीके संस्क्रिट के शब्द बनते हैं कई विद्वानों ने अपी उपसरग भी मान रखा है जिसे अपी तू अपी ही यह शब्द बनते हैं कि दोस्तों संस्क्रिट के कुछ अव्याई अर्थात अविकारी शब्द ऐसे हैं जो प्रारम में जुड़कर समस्त्पद बनाते हैं ऐसे शब्द अर्थ परिवर्तम अर्थ परिवर्थ कर देते हैं इस प्रकार वे उपसर्ग के रूप में भी प् प्रक्ति यह यह नुआ हंतकी यह दोस्तों और रिख्ष यह भी शही है च्छों कि अन्तर और ईक्ष बनेगा कि अब मैं बता देता हूं इसमें इसमें एकां अंतर है इसंतर में और इस अंतर में क्या अंतर है यह देखिए अंतर राष्ट्रिये है वो इस से बनेगा यानि राष्ट के भीतर और अंतर राष्ट्रिये है अंतर राष्ट्रिये वो इस से बनेगा यह पूरा रहा आएगा अंतर राष्ट्रिये दोस्तों हम आज कर उल्टे चलने लग गए य एंतर राष्ट्रका को को इंटरनेशनल समझ बैटे जबकि इंटरनेशनल यह होता है। अंतर राष्ट्वली राष्ट्रों के बीच और इस अंतर राष्ट्र परदूर। राष्ट के ही अंदर तो ये अब चल पड़ा वो चल पड़ा पुनर पुनर जन पुनर उदय पुनर जागरन प्रादूर प्रादूर भाव प्रादूर भूत पूर्व पूर्व जै पूर्व अन यानि दिवन दिन अहनकार्थ होता दिन पूर्व आग्रह प्राक प्राक प् आकलन, प्राक एतिहासिक, पुरस, पुरसकार, पुरसचरण, पुरसक्रित, बहिर, बहिरन, अर्था बाहरी अंग, आउटडोर होता न, अस्पिताल में वोई, बहिर गमन, बहिर भाव, यानि बाहर का भाव, बहिसकार, बहिसक्रित, आत्मकथा, आत्मघात, आत्मबल, सह प भूति, स्वय, स्वतंत्र, स्वदेश, स्वरचित, स्वार्थ, पुरा, पुरा तत्व, पुरा आविशेश, पुरा तन्व, स्वयम, स्वयम भू, स्वयम सेवक, स्वयम वर्ग, सत्थ, सत्कर्म, सत्कार, सत्गति, सत्जन, अमा, अमावस्या, अमात्य, तत्, तत्काल, तत् तिरस तिरसकार तिरस्कृत अलम अलंकार अलंकरण अलंकृत आविस आविस्कार आविस्कृत आविर यह आविस्कार आविस्कृत आविर आविर भाव आविर्भू आविर्भू इती इती श्री इती हास इती आदी इत्यादी इती आदी इत्यादी इत्यादी प्रातर प्रा आते हैं काल प्राते है स्मर्ण चलिए दोस्तों अब अपनी मात्र भाशा हिंदी के उपसवगों की बात करते हैं कि पहला उपसवग है इसका अर्थ है अभाव अचल में आ लग गया अचल अगम अतल अथा है यह इस उपसवग के लगने से बनते हैं विप्रीत अर्थे देता है, अभाव होता है, अन नहीं, अन पढ़, अन होनी, अन सुना, अध, आधा, अधमरा, अधकसरा, अधकिला ये जानते हैं, आप, कई, बुरा, कपूत, कु, बुरा, कुपुत्र, कुरूप, कुकर्म, कुचक्र, कई, इनको साथ भी लिखते हैं, बुरा हीन कापुरुष काजय उचक्का उजड़ना उचलना उन एककम उन्नीस यह आदा ने आएगा यह चलो 29 कर लो इसको चलो 19 आ गया तो आदा ने यहां कर लीजिए उन्नीस उन्नीस उन्तीस उन्सट आव यह संस्क्रत आव का रूप है आवगुण यानि आवगुण आवसर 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 आवतार आवतार दू दोकार देता है बुरे का आर्थ की दोता है दुनाली दुरंगा दुगुना ती तीन का तीरंगा तीमाई तीपाई चो चार चो पाँच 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 प्चरंगा पचमेल पचमडी अब उपसर्गा पर यानि दूसरा पर हित तूसरी की भलाई के लिए दूसरी की भलाई पर लोग दूसरा लोग पर उपकार दूसरे का उपकार करना भलाय करना भर यानि पूरा भर पेट भर सक भर पाई भर पाई भर सक अबे शब्द है बिन बिना बिन खाया बिन मांगा बिन बुलाया नहीं नास्तिक नहीं आस्तिक नहीं पुंसक नहीं गंडने करने योग्य न से सहित अच्छा शू भी कई साथ जोड़ देते हैं अच्छा सू गठित जैसे सपूत अच्छा पुत्र है से फल सहित इसका अरतिये भी आएगा से कर्म के साथ से अवधान के साथ चिर सदय चिरायो चिरयोवन चिरकाल बहु ज्यादा बहु मुल्ये बहु मत बहु देशिय बहुपियोगी देखिये दोस्तों ये कई लोग इसको सीधा चोटा लिख देते हैं वाकी आप देखिये बहु जोड़ उपियोगी तो इन दोनों का ये चोटा हूँ ये चोटा हूँ दिर्ग संदी बनेगी तो बड़ा हूँ बड़े हूँ की मात्रा है ये ऐसा इनियम यहां लागो होगा आप स्यम आप बटी आप सुनी आप कास. नाना अनेक परकार अनेक वीवित. नाना प्रकार नानजाति नाना विकार सम सम शमान सम्तल कख्ष शमदर्शी कोण संकाले दोस्तों विदेशी उपसर्ग में पहले अर्भी फार्च के उपसर्ग देखते हैं बे इसकार्द होता है बिना रहित बे घर बिना घर बे पना है बे नजीर जिसकी नजीर दूसरी नहीं मिलती बेंजीर भुट्टो थी ना इसका उधार दूसरा नहीं हो बे रोजगार बा सहित यानि बारोजगार लेखे बे रोजगार का विलोमचप्द बारोजगार होगा रोजगार सहित बाइजट इसका विलोमचप्द बे इजजट होगा बादब अदब के साथ इसका विलोमचप बेकाइदा होगा, दर में, दर असल, दर हकीकत, लेकिन कई लोग इसको दर असल में, साथ साथ बोल जाते हैं, वो गलत है, पुन्रावर्ती होती है, दर असल में ये बात ठीक नहीं है, तो में और असल दोनों का प्रियोग साथ साथ नहीं होगा, दर असल का अरत यही होता है में, दर का अर्थ में होता है, उसका अर्थ हो जाएगा असल में, असल में, हकीकत में, ये अर्थ हो जाएगा इसका, हकीकत में, कम, थोड़ा अलपहिन, कम अकल, कम जोर, कम उम्र, ला, यानि बिना, परे, ला इलाज, ला पता, ला जवाब, यानि निरूत्तर कर देना, ला इक शब्द और बनेगा बे परवाहे और लाइस नहीं नाहीं ना नहीं ना पसंद ना नहीं, ना पसंद, ना काम, ना जायज, ना लाइक, लाइक नहीं हो, जो जायज नहीं हो, वो काम का नहीं हो, जो पसंद नहीं हो, सरप्रधान मुर्ख्य होता है, जैसे सरपंज, सरपोतदार, जो पोत होता है जहाज, उसका जो हेड होता है, प्रधान होता है, पोतदार, यानि जहाज को रखने वाला और उनका जो हेड है वो सरपोतदार है सर ताज हर प्रतेक हर दम हर वक्त हर रोज हर घड़ी बद बुरा बद चलन बद नाम बद भू बद गुमान खुश अच्छा स्थेस्ट या देखें बद में भू है गंध अब इसमें बद लगा देंगे तो बद बू हो गया और खुश लगा देंगे तो खुश बू हो गया विलूम चब्द होगे मूल चब्द बू है खुश हाल इसका बद बद हाल हो जाएगा खुश कबरी खुश मिजाज बद मिजाज भी हो जाता है बेश अत्य दिक बेश कीम अजय बाद, बेश्किम्ति, भैध सहीत बतोर बशार्त बदोलत बधोलत भूषी बिला बिनावजय हैं बिलाकसुर, एन धीख, एन वक्त, एन याण गेह, नेक भला नेकनियत, नेक नां नेक दिल, नेक रह्त, ऑभाव, गैर हाजिर, गैर ओरत, गैर वाजिब, गैर मर्द, हम साथ, हम उम्र, हम दर्द, हम राज, हम सफर, साथ साथ सफर करने वाले, राज बांटने वाले, दर्द बांटने वाले, साथ साथ, अल निस्य अल गरज अल सुभय है ल विदा फी इसकाлет होता है फी प्रति प्रति Dos पर संतर फी मैदान बर ये दो उसरग ये सब लोग नहीं मानते हैं लेकिन कई पुस्तकों में ये हैं कई विधवान इसको मानते हैं बर उपर में बाहर बरदास बर बार बरकरार बर कई विद्वानों ने इनकी संक्या fix कर रखिए लेकिन dio वीदेशी उपसर्गों की संपया fix नहीं को अठारा बताएगा को टीरा वताएगा को विशी बताएगा और भी उपसरग के आ सकते हैं क्योंकि शब्द का निर्मान होता है उनसी तो उपसर्ग वो उपसर्ग हैं उपसर्ग रहेंगे अब कुछ अंग्रेजी के उपसर्ग देख लेते हैं प्रमुख प्रधान चलती रहती है उपसरगों के माध्यम से, प्रतियों के माध्यम से, और भी अनेक प्रकार से, अब एक से अधिक उपसरगों से भी शब्दों का निर्मान होता है, जो नयार देते हैं, देखिए, परोपकार शब्द, पर, उप और कार, ये दो उपसरग लगे हैं इसमें, कार में, पर और प्रत्याशित्त्याशित्याशित्याशित्याशित्याशित्याशित्याशित्याशित्याशित्याशित्याशित्याशित्याशित्याशित्याशित्याशित्याशित्याशित्याशित्याशित्याशित्याशित्याशित्याशित्याशित्याशित्याशित्याशित्याशित्याशि ए जोड प्रती जोड आशा जोड इत देखिए इत प्रते लगा है इसलिए आशित हो गया और यहाँ ए पहला उप्चर्ग यह लगा फिर प्रती यह उप्चर्ग लग गया आपको संदी विछे दाएगा तो यह अपने आप निकल के आ जाएगा ए निकल के आ जाएगा प्रत कि यह प्रतियाशित कि दोबारा देख लिए ए प्रति आश्या इत तो हमें प्रते भी निकालेंगे तो दोस्तों मेरा अगला वीडिया वीडियो प्रतियक आई है तो आप वह जरूर देखें दोस्तों कई उपसर्ग हैं जो जैसे विदेशी उपसर्ग में बिल उपसर्ग भी है जैसे बिल्कुल शब्द बनेगा और कई लोग उपसर्गों को गलत प्रियोग कर लेते हैं जैसे निश्फिक्र बोल देते हैं कई चलते चलते बे फिजूल बोल देते हैं और फिजूली ह इस अप्सफिक्र को संस्कृत का उपसर्ग है वह आप अर्भी फार्षी वाले शब्द में लगा रहे हो बेभिक्र सही होगा तो हमारी होने से कि हम सही उपसर्ग का प्रियों करें दोस्तों संख्या के किसी विवाद में नहीं पढ़ते हुए और कई उपसर्ग ऐसे भी हैं जो हिंदी के संस्कृत में आ रहे हैं विभिन्न विद्वानों की विभिन्न पुस्तकों में अलग-अलग आ रहे हैं लेकिन मेरी कोशिश ये थी कि आपको मानक प्रामानिक जानकरी दू मैं मेरी कोशिश में कहां तक सफल रहा हूं यह तो आप कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट करके बताएंगी हिंदी संस्कारों की भाषा है कृपया मर्यादित भाषा में कमेंट करें मेरा वीडियो आपको प